हेलो फ्रेंद्स लाइफस्टाल फाउसर में आप सबका सौगत है तो अभी ये सुबा का छे बज रहा है तो यहां पर मैं टिफिन मनाने की तयारी कर रही हूं तो अब सारे जो हूली वगरा की जो तिवार थे न वह सब खतम हो गए थे होली की रैसिपी वगरा समय ने दे में आहीं थे तो मैंने राए जीडात ख ठरका दी थी छिए फिर मैंने अच्छे न भून कर पिरस का अब जहाएकने होते हैं नमटर वो मैंने दाल दी हल्दी और लालमर्च का पावडर डाल कर नमक डाल कर भास इसको मेक्स कर दी थी और फिर जो उसका थोड़ा सा कच्छा पने ना को पकने देंगे हम लोग और जब कच्छा पन खतम हो जाएगा तब उसमें हमारे जो राइस है वो इसको डाल देंगे तो आज उसके मनखा ये रेसिपी बन रहा थी तो उसको बहुत अच्छा लगता है ये टिफिंग में लेके जाना तो आज ये ही उसके लिए मैंने टिफिंग में बनाई थी तो बहुत दिन के बाद में उसने मुझे बोला था ममी जो मतर वाले फ्राइडाइज होते हैं आप बनाते हो वाला फ्राइडाइज मुझे बनागे दे तो मुझे वो लेके जाना है तो बस वही सिंपल वाली यहां पर मैंने बनाई थी और फिर इसको एक मिनिट के लिए मैं ने ढग दी थी ताकि जो इसका कच्छा पने वो निकल जाए और नमक वगरा अच्छे से राइस में मिक्स हो जाए तो बस यही अब मैं अच्छी तरह से यहां पर मिक्स कर दे रही और बस अभी यह रेडी है मिक्स कर दूंगी इसको एक मिक्स दूंगी अच्छी तरह से और इसको टिफिन में मैंने उसको निकाल कर दे दी थी तो बस टिफिन को पैक करके मैंने उसको दे दी थी वो चला गया था अपने स्कूल मतलब वो कॉलेज में 12 में है तो वो चला ग नाश्टा वगरा रहता है वो सब मैंने रेडी करके और हम नो नाश्टा वगरा कर लिए थे इसके बाद में फिर मैं अपनी तयारी वगरा करके चली गई थी फिर अपने जो मेरे काम थे उसमें करने के लिए पहले तो थोड़े घर के काम थे दोपहरी की लंच की तयारी भी करेले की सबजी में ने बनाए थी आज तो करेले को मैंने काट कर उसकंदर नमक वगरा मिलाकर रखकर ही चली गई थी मैं और जो भी मशीन वगरा है जो कपड़े दूलने वाले वो सब कुछ में मशीन में डालकर लगाकर अच्छी तरह से गई थी तो जब मैं वापस आई ह हूं यहां पर तब तक मुझे आते साड़े बारा बच गेते दुपहर के तो यह कपड़ा तक मेरा धूल कर हो गया था तो अभी वही निकाल कर मैं पहले इसको सुखने के लिए लाव रही थी ताकि मैं जो मेरी दूसरे और भी कपड़े थे ना धूलने वाले वह समय धूल सको यहां पर तो इसमें भी देखिए तो बेटे के पैस दो युनिफॉर्म है तो युनिफॉर्म हमारे कपड़े और जो भी डेली के लगने वाले हैं देखिए कपड़ा है यह साफ नहीं हो था वाइट बहुत गंदा करता है बेटा मेरा इतना बड़ा हो गया लेकिन निकल के रखी दिना तो मैंने दूसरे कपड़ों के साथ में इसको मैंने फिर से डाल दीती दुलने के लिए तो सेकेंड बहच में वह अच्छी तरह से साफ हो गया था यहां पर और मैंने आपको बताई थी पहले भी कि मैंने तैयारी वगरा सबजी की दूपर की लंच की करके गई थी तो अभी तक ना बेटे के स्कूल से मैसेज नहीं आया था मुझे साड़े बारा बज गए थे तो मुझे लगा था कि एक बज़ी वह आ जाएगा तो बहुत लेट हो गया है अभी खाना बगर अब आने के लिए तो लेकिन बान में फिर पहने एक बज़े मैसे करने के लिए तो मुझे थोड़ा सा काम था बाहर जाना था बहुत जरूरी काम था जो मुझे निप्टा नहीं था तो इसके लिए सुबह में हजबन ने बोल दिया था कि तुम अपनी जो तैयारी है वो करके रखो और फिर चलेंगे तो हमारे काम जो है वो सब कर लेंगे ह के लिए दूसरे सा सलब तो है वो सब करना ही प्ड़ता हूँ तो कर लेते हैं obvious मेरी मेरी ज़रुद्ध ही तो मैंने बनाई थी करेले की सबजी, धाल, चावल, रोटी तो यह सब कुछ मैंने बनाई थी और करेले की सबजी मेरे बेटे की फेवरेट सबजी है, हस्बेंड की भी फेवरेट सबजी है, मैं भी खाई लेती हूँ, मुझे भी पसंद है बट मुझे बहुत सारा मसाला लाल कर तो यह रखे और मैंने यह ड्रेस पहनी हूं इन सब का मैंने आपको वीडियो दी हूं तो आप एक बार देख लिजेगा तो यह जो मैं जाने के पहले जो नमक वागर लगा कर गई थी ना यह वह ली क्लिप है तो मैंने अभी इसको यहां पर एड़ करी हूं ताकि आपको एक साथ में ही समझ में आये कि रेसिपी मैंने कैसे की है इसकी तो अभी इसको मैंने नमक लगा कर रख दी थी समझ लेजी एक घंटा यह रखा हुआ था और आप इसको न अच्छी तरह से निचोड़ कर इसका जो सारा पानी है मैं निकाल ले रही हूं पानी इसके लिए न और इसका जो चिलका होता है वही मैंने निकाल कर उसको एक थोड़ा-थोड़ा सा प्लेइन कर दी थी और मैंने आधा कि तैल में मैं प्यास कर दी बुनियों और हलका हलका बुनने के बाद में ही इसकंदर मैंने करेले डाली हूँ ज्यादा पहले ही प्यास लाल कर देंगे न तो जब करेले को लाल करने की बारी आएगी तो आपका प्यास थोड़ा सा जला हुआ टेस्ट देखा तो देखिए अब थोड़ा सा यह देखिए अच्छी तरह से थोड़ा सा यह भून चुका है तो अभ संनाय उसली दोले के रहां अग्जा तो मुझे जब मैं करेले कर हला कर पहले रखताल सा नाम जहों करेले की बनाथा घुमें प veggie संब थे मैं असमें बलस में पहला कीगा आठा किलो अज़ाउने में घु हं कब ना यह दिखिए अब इसको मैंने फश्म खरके ढग दिपर दिखे तो आफ मैं इसको मिंख्श कर रही हूं तो मैं बता रही थी आपको कि जो काली वली कलउंजी वह दाली थी और धनिया का पावडर बस इतना ही मैंने इसको डाली थी तो पहले मैं करहले के मसाला जो भूनकर हम लोग पीस कर रखते हैं उसकी वी रैसिपी मैंने दी हूँ तो वह भी आप इसमें डाल सकते हैं बट मैंने नहीं डाली थी वह आज मुझे थोड़ा सा सब्सक्तों का रंबेटों करो मां ऐसे samma क्यों तोक में दाल नरे के लिए तोक में बना रहे हूं क्योंकि बेटा लेट आने वाला था न उसकी जो उपर का जो जाग होता ही ऻुँनिकाल कर मैंने इसमें टोमाटर मेर्चि लेसुण सब काटका डाल दी थी अब देखिए हमारा करेला ना यहां पर थोड़ा सा पक गया है इसको मैं फिर से डग दूगी और यह दीरे-दीरे ली थी और चावल बना ली थी और हम लोगों ने लंच वगरा कर लिए तो मैं आज बहुत जारत थक गई तो मैं सो गई थी तो यही था आज का वीडियो कुछ भी अच्छा लगाओ तो एक लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा और मिलती हूं आपको एक अच्छे से वीडियो के साथ में तब तक के लिए बाई